नमस्कार आप देख रहे हैं प्राइम निउस 24 मैं हूँ आपके साथ अनामिका सिंग क्रिशी कानूनों को लेकर केंद्र और किसानों के बीच्छरी आठवे दौर की मेटी में केंद्र को कोई न कोई हल निकाल अगर सरकार को लोगों और किसानों की तरफ देख कर कदम पीछे भी उठाने पड़े तो उठाना चाहिए या कहना है पंजाब सरकार की कैबिनेट मंत्री त्रिप्त राजिंदर बाजवा का जो बटाला में से होकर गुजरने वाले कसूर नाले हंसली नाला के दोनों किनारों पर 19 करोड की लागत से बनने वाली 20 फिट चौड़ी सड़क बनाने का नीव पत्थर रखने पहुच ग राजि सरकारों का था और केंदर ने कानून मना कर गलत किया और उसको राजियो पर छोड़ देना चाहिए वही बाशपर ने का कि पंजाब में पंजाब सरकार ने पहले से ही इन कानूनों को लागू नहीं किया आगे भी इन कानूनों पर फैसला कैप्टर अमरिंदर सिंग ही लेंगे. Prime News 24 के लिए जतिंदर कुंडल की रिपोर्ट. पाँ यह उनने पैसे लाट की ते मानकी जी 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 साधे ए प्रोजेक्ट इरिगेशन मिनिस्टर साव सक्सरकारिया जी दे देखरेक तले बढ़ना इरिगेशन में कर रहा है तो उनना देकर पानाले पैसे मंजूर हो एने इदिना दोहें पासे असली दोहें कंडे जड़ेने पंद्राइब भी फूट जड़ेने चौड़े हो जाना उपर सडक भी बांड जाएगी तुमें पासे फ्लोरिंग भी होएगी हां फ्लोरिंग भी होएगी है अध्यां दोल्ड़न लाके ता जे अठवें गेर्दी अठवी मीटिंग चंती दिखाई दिया की कहना चान्दे पेशान चुकना पेदे को हर्ज नहीं लड़ाई लंबी होगी है कि हल निकलना चाहिए दूहां ते रानू सोचना जाहिए दा पर बहुती लंबी लड़ाई जा बहुता चंगा कामनी निकल दा ने और लगदानी भी स्टेट गौवम्ट दे सूट देना चाहिए देखो ज सब्सक्राइब करना चाहिए देखो पर निकलना चाहिए देखो निकलना चाहिए